तो दोस्तों पूरा दुनिया के उपर परवानो खत्रा फिर से मंडरा रहा है और इस बार ये खत्रा 1945 से भी काफी भैंकर है और एक देश नहीं बलकि कई सारे देश इस परवानो खत्रे के चपेट में आ सकता है खास करके भारत क्योंकि रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि के द्वारा भारत के खिलाब परवानो हत्यारों से लैज मिसाइलों को इस्तेमाल करने का तैयारी किया जा रहा है मतलब चाइना भारत के उपर परवानो हत्यार इस्तेमाल कर सकता है अब दोस्तों सवाल यहाँ पर यह है कि अगर चाइना के तरफ से ऐसा कुछ करने का इरा प्रीड में भारत के द्वारा कई सारे परवानू हत्यारों का टेस्ट करके दुनिया को ये दर्शाया गया था कि भारत भी एक परवानू शक्ति है। और ऐसा देश जो परवानु हत्यार नहीं रखता है उसके उपर तो कते ही परवानु हत्यारों का इस्तेमाल नहीं करेगा अब दोस्तों ये जो no first use policy है ये एक तरीके से देखा जाए तो तफ के समय में भारत के लिए सही था लेकिन अब के समय में कई सारों एक्सपोर्टों का मानना है कि no first policy भारत के लिए सही नहीं है क्योंकि भारत के परोस में दो परवानु शक्ति संपूर्ण देश पाकिस्तान और चाइना लगातार भारत के जमीन को हत्याने का प्रयास कर रहा है और किसी विवक्त दोनों देश पर 9 साल गुजरने के बावजुद अब तक इसे लेके कोई जानकरी नहीं दिया गया या फिर हो सकता है कि इसे रिव्यो किया गया हो लेकि इसका जानकरी पुब्लिकली नहीं दिया गया अब दोस्तो भारत के जो परवानो डॉक्ट्रें है उसे लेके एक ड्राफ्ट भी बनाया गया था और इस ड्राफ्ट में कई सारे पॉइंटों का जिकर है अब दोस्तों इस पॉइंटों में सबसे महत्वपूर्ण ये है कि जब तक पुरा दुनिया परवानों हत्यारों से मुक्त नहीं हो जाता है तब तक भारत एक जिम्मेदार पूर्ण परवानों शक्ति बना रहेगा मतलब पुरा दुनिया अगर अपने आपको परवानों शक्ति से फ्री कर लेता है तो भारत भी परवानों शक्ति को छोड़ देगा इसके इलावा तब तक भारत एक क्रेडिबल मिनिमम् डिटरेंस को बिल्ट भी करेगा और उसे मेंटेन भी करेगा इंडिया कभी वी ऐसे किसी देश के उपर परमानु हत्यारों का इस्तिमाल नहीं करेगा जो परमानु हत्यार संपूर्ण ना हो तो भारत अपने No First Use Policy के अंतरगर ये भी वताया कि भारत कभी वी किसी वी देश के उपर पहली बार परमानु हमला नहीं करेगा पर अगर भारत के शेत्रे के उपर या फिर दुनिया के किसी वी हिस्से में इंडियन आर्मी और आर्म फोर्स के उपर परमानु हत्यारों से हमला होता है तो भारत रियक्शन के रूप में जो पहला हमला करेगा वो भैंकर होगा और दुश्मन को भैंकर परिमान में नुकसान पहुँचाने के लिए ये हमला होगा दोसों इसके इलावा इंडिया या इंडिया न्साइनिक बॉलों के उपर दुनिया के किसी भी हिस्से में अगर किसी भी तरीके का biological या chemical हत्यारों से भी हमला होता है तो इसका जबाब भारत के तरफ से परमानु हत्यारों से दिया जाएगा और इसके इलावा भारत कंटिन्यू परमानु हत्यार रिलेटेड टेकनोलोजी और उसे डिलेवर करने के लिए जो मिसाईलों का टेकनोलोजी है उसके उपर भी काम करता रहेगा अब दोसरो भारत के no first use को लेके कई सारे एक्सपोर्टों के तरफ से कई वार सवाल उठाया जा चुका है जिन में बताया जाता है कि फिलाल दुनिया में ऐसा कोई भी देश नहीं है जो परवानु हत्यार संपूर्ण हो और no first use के policy को अपना रहा हो चाहे अमेरिका हो योरोफ के देश मतलब ब्रिटेन और फ्रांस हो वो भी no first use policy को नहीं अपनाते है मतलब इन देशों के उपर अगर किसी भी तरीके का हमला होता है जिसका जवाब ये नहीं दे पा रहे हो और वो हमला अगर परवानु हमला नहीं भी होता है तब भी ये परवानु हमले से जवाब दे सकते है जबकि दूसर तरफ रश्या के तरफ से भी no first use policy को अपनाया गया था लेकिन लंबे समय पहले रश्या के तरफ से भी इस policy को विड्रॉल कर लिया गया और बाकी रहा चायना तो चायना हमेशा से ही no first use policy के उपर silent रहता है मतलब दुनिया में ऐसा कोई देश नहीं है जो ये मानता हो कि उसके पास परवानु हत्यार होगा और पहले कभी हो परवानु हत्यारों से हमला नहीं करेगा जबकि दोस्तो भारत के पडोस में पाकिस्तान जैसे देश ये तो संपूर्ण रूप से गैर जिम्मेदार पूर्ण देश है जो आए दिन परवानु हत्यारों को डागने का धमकी देता रहता है चाहे इसरायल हो भारत हो इवन अफ तो छोटे छोटे देशों के उपर भी परवानु हत्यारों को दिले इस्तेमाल करने का धमकी पाकिस्तान देता है पाकिस्तान के परवानु हतियार असुरक्षित हतियार है और पाकिस्तान के परवानु हतियारों को कंट्रोल करने वाले लोग गैर जिम्मेदार पूर्ण हैं इसी कारण पाकिस्तान को तो जिम्मेदार पूर्ण परवानु शक्ति के वीच में माना भी नहीं जाता है अब दोस्तों जितने वी जिम्यदार पुर्ण परवानु शक्ति संपुर्ण देश है कोई वी ऐसा देश नहीं है जो no first use policy को अपना रहा हो तो ऐसे में भारत को क्यों अपनाना चाहिए इसका कोई जवाब नहीं बनता हाला कि दोस्तों जब 1998 में भारत के तरफ से परवानु के लिए प्रतिवंद लगाया गया था और दोस्तों इनी प्रतिवंदों के कारण भारत को no first use जैसे policy को अपनाना पड़ा ताकि ये प्रतिवंद रहिला हो और भारत के economy के उपर बुरा असर ना पड़े पर अब दोस्तों situation संपुर्ण रूप से बदल चुका है और भारत क के अंदर इसे खत्रा नहीं माना जाता था अब दोस्तों जिस तरीके से चाइना भारत के जमीन का भूका बना हुआ है और भारत के अलग अलग शेत्रों को कबजा करने के लिए मनसूबा बनाता रहता है उसे देखते हुए यही लग रहा है कि किसी भी वक्त चाइना भारत के खिलाब लड़ाई छेड़ सकता है चाइना भारत के अरुनाचल प्रदेश को भी चाता है सिक्कीम, हिमाचल, लदाग जैसे सेत्र को भी चाता है और दोस्तों चाइना के ये जमिन के भूक के कारण साल 2020 में भारत और चाइना के बीच में एक जड़ब भी हुआ और उस दर्मियान चाइना को ये महसूस हो गया कि दादागिरी के बलबूते पे या कन्वेंशनल हतियारों के बलबूते पे तो चाइना भारत के जमिन को हतियान नहीं सकता और अगर हतियारों के बलबूते पे चाइना ये जमिन हतियाने का प्रयास करता है तो एक बहुत बड़ा लड़ाई होगा और इस लड़ाई में चायना को ही खामियाजा भुगतना पड़ेगा अब ऐसे में दोस्तों चायना पाकिस्तान दोनों 31 रूप में भारत के खिलाब लड़ाई छेर सकता है और आप लोगों को पता होगा कि दोनों देशों को 31 रूप में काउंटर करने के लिए भारत को कई तरीके के शक्ति का आवशक्ता है और फिलाल इसमें कही सारे शेत्र में भारत कमजोर भी है खास करके एरफोर्स के मामले में क्योंकि भारत को दो फ्रॉंट लड़ाई के लिए 42 स्क्वाडरन एरक्रैप्टों का आवशक्ता चाहिए था लेकिन भारत के पास 30 स्क्वाडरन एरक्रैप्ट के आसपास है हलाकि तैस समय पे अगर पुरानी एरक्रैप्ट रिटार्ट नहीं किया जाता है और नए एरक्रैप्टों को भरा नहीं जाता है तो शायद ये संख्या आने वाले समय में और कम हो जाए मतलब चाहिना अगर भारत के खिलाब लड़ाई छेड़ता है और दूसर तरफ पाकिस्तान भी चाहिना के मदद के लिए लड़ाई छेड़ता है तो भारत के लिए ये दोनों देशों को एक साथ काउंटर करना मुश्किल हो सकता है और ऐसे में दोस्तों परमानु हत्यार ह को ही बदल दे तो इन दोनों देशों के तरफ से भारत के खिलाब लड़ाई छेड़ने का संभावना इघड़ जाएगा क्योंकि इन दोनों देशों को तब ये महसूस हो जाएगा कि अगर लड़ाई छेड़ते हुए ये रेड लाइन को क्रॉस कर लेता है तो परमानु हम करने का धमकी दिया जाता है दूसरे तरफ अगर हम चाइना को देखे तो साल 2020 के बाद से अलग अलग ख़बरों में इस बात का जिकर किया गया कि कैसे चाइना भारत के साथ लगे हुए बॉर्डर के नजदीक अपने बड़े हतियारों को तैनात कर रहा है और परवनों हतिया है कि चाइना को इस बात का डर है कि भारत शायद अपने no first use policy को बदल दे और इस डर के कारण चाइना के तरफ से भारत के साथ लगे हुए बॉर्डर के नजदीक मिसाइल मतलब परवनों हतियारों को दाख पाने वाले मिसाइलों के भी deployment का खवर आ रहा है अब दोसे इन द्वारा अगनी 5 मिसाइलों के range को extend किया गया उसके बाद चाइना काफी अधिक परिशान है और इसी कारण भारत के मिसाइल परिक्षन के जानकारी को हासिल करने के लिए चाइना इतना उतावला हुआ पड़ा है कि इंडियन ऊशन में लगातार अपने spice shift को भेज रहा है और कोकू आइलेंड में मतलब मयानमार के आइलेंड में भी मिसाइलों के जाच परताल को जाचने के लिए अपने ठिकाना बनाने का काम कर रहा है अब ऐसे में दोस्तों चाइना को ये डर है कि भारत अगर अपने मिसाइलों को खुफिया तरीके से और long range का बना लेता है त तो चाइना की security और safety संपूर्ण रूप से compromise हो सकता है और शायद इसी कारण के वज़ा से चाइना के द्वारा भारत के साथ लगे हुए border के नजदीक परवानों हतियार संपूर्ण मिसाइलों को डिप्लॉई करने का बात उठ रहा है